Hey guys, welcome back to another video of Kamy Madridista. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं match review Man United versus Liverpool 5-0-5 की। मतलब Liverpool ने 5 गोल ठोके हैं धनाधन Manchester United को, और मुझे तो लग रहा था और ठोकती अगर Manchester United बहुत एग्रेसिव हो गए थे भाई। चलो शुरू करते हैं, आगे देखते हैं क्या थी लाइनअप्स और क्या स्ट्रेटेजी अपनाई थी भाई Jurgen klopp ने के इतना बुरा डिस्ट्रॉय किया ओले की टीम को। तो देखो यार, सबसे पहले अगर लाइनअप की बात करें तो Manchester United की लाइनअप तुम लोगों को पता है थोड़ी बहुत सेम ही थी। वहाँ पर Lindelof, Harry Maguire, De Gea, Aaron Wan Bissaka, Luke Shaw और भाई मैकटोमिने और मेसन ग्रीनवुड और रैशफोर्ड को आज साथ में उतारा गया था क्योंकि दोनों भी फॉर्म में थे। और ये शायद से थोड़ा गलत, देखो यार दोनों फॉर्म में थे ये बात सही है, लेकिन वो सब्स्टिट्यूट्स में उतरते वो ही सही था। मेसन ग्रीनवुड और रैशफोर्ड दोनों को इसलिए उतारा गया था क्योंकि मैंने प्रीव्यू में भी कहा था कि ये दोनों बहुत अच्छे फॉर्म में भाई, दोनों गोल्स मार रहे हैं लेसेस्टर सिटी के खिलाफ, फिर चैंपियंस लीग में मार्कस रैशफोर्ड, तो दोनों फॉर्म में थे इसलिए दोनों को साथ में उतारा गया था। और आगे रोनाल्डो थे, ब्रूनो फर्नांडिस खेल रहे थे, पता नहीं मुझे ऐसा पता चला था कि इंजरी हुई थी उनको, लेकिन ब्रूनो फर्नांडिस ने कल खेला, अच्छी बात थी Manchester United के लिए। उसके बाद भी भाई 5-0 बहुत बड़ा स्कोर होता है। Liverpool के अगर लाइनअप की बात करें तो भाई आज सेडियो माने थोड़े गायब थे, डियागो जोटा थे उनकी जगह जिन्होंने एक गोल मारा। सेंटर फॉरवर्ड में हमारे रोबर्टो फर्मिनो ही थे, वहां पर Mo Salah the hattrick man, midfield same, defence थोड़ा सेम। हो क्या रहा था ये Manchester United के साथ, क्योंकि पूरे गेम पे, गेम की स्टार्टिंग की सीटी से लेकर तो गेम की एंडिंग की सीटी तक Liverpool का ऑल ओवर कंट्रोल था मैच पे। मतलब पूरी तरह Manchester United को एक चांस नहीं दिया गया, एक चांस नहीं दिया गया अच्छे से Manchester United को। तुम लोग शॉट्स देख लो, Liverpool दनादन, तुम लोग पोजीशन देख लो, Liverpool 36% पोजीशन सिर्फ Manchester United के पास, 36 या 38। पासेस देख लो, Liverpool ने 700 से ज्यादा पासेस किए, 100% पोजीशन ज्यादा रहेगी तो पासिंग तो ज्यादा होगी उनकी। ऑल ओवर गेम पर पूरा Liverpool का कंट्रोल था और मुझे पता नहीं किस तरीके से क्योंकि देखो पाउल पोग्बा को जो रेड कार्ड मिला वो इसी वजह से मिला कि वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो गया था बंदा। ऑल ओवर कंट्रोल था Liverpool का पूरे गेम पर भाई, स्टार्टिंग से आखिरी तक। और Jurgen klopp ने मतलब ओले को हाथ में पकड़ के दबा दिया है, ऐसा समझ लो तुम लोग। Ole is not on the wheel, और Liverpool के फैंस चिल्ला रहे थे भाई Ole is on the wheel, Ole चिढ़ाने के लिए। और क्या, 5-0 इतना बड़ा स्कोर। क्रिस्टियानो रोनाल्डो जैसा स्ट्राइकर तुम्हारे पास है, तुम उसको चांसेस बना के दे सकते हो, लेकिन जब तुम्हारे पास तुम पोजीशन ही मेंटेन नहीं कर पा रहे तो क्या तुम उसको चांसेस बना के दोगे और क्या तुम्हारे स्ट्राइकर स्ट्राइक्स लेंगे। जितने भी शॉट्स मारे हैं Manchester United ने उसमें से थोड़े अच्छे थे, अटैक कुछ भी काम नहीं करता मैं, और डिफेंस का तो छोड़ ही दो, छोड़ ही दो भाई। वो Victor Lindelof, Harry Maguire, Aaron Wan Bissaka एक टाइम पे बहुत जबरदस्त काम कर रहा था Manchester United के लिए, लेकिन पता नहीं क्यों, मैं प्रीव्यू में कहा था लूक शॉ भी अच्छा करेगा, लेकिन लूक शॉ भी कल कुछ कर नहीं पाया, कुछ भी नहीं कर पाया ज्यादातर। तो मेरे ये समझ में नहीं आ रहा है कि अब ओले को निकाला जाएगा या रखा जाएगा। Liverpool की स्ट्रेटेजी साफ और क्लियर थी भाई साहब, पासिंग करो, गोल मारो और कुछ भी नहीं। वो लोग जब तक कि उन्हें चांस नहीं दिख रहा था ना कि हाँ यहां से बॉल निकल सकता है और यहां से भाई प्लेयर आगे हमारा भागेगा, और वो प्लेयर को पता था, जो फॉरवर्ड था उसको पता था बॉल कहां से आएगी कहां जाएगी, पूरी स्ट्रेटेजी प्लान थी और वही कि वही पासिंग जाके गोल मारा था। Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, hat-trick, hat-trick man. मतलब ये बंदा जैसे जैसे बैलन डी'ओर करीब आ रहा है ना, ये बंदे का फॉर्म भी करीब आ रहा है, ये बंदा अपने फॉर्म पे है, अपने बेस्ट फॉर्म पे है ये बंदा भी। आज हैट्रिक मार के तो भाई पता नहीं और आगे बढ़ गया होगा वो बैलन डी'ओर रैंकिंग्स में। तो मुझे तो यही लगता है कि Manchester United भाई ओले की जिंदगी अब मतलब ओले जाने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि अगला मैच उनका टॉटनहम के साथ है जो कि बहुत अच्छा कर रही है Premier league में इस बारी, नूनो की <laughs> the Nuno effect. उसके बाद उनका मैच और कड़क टीमों से है, तो भाई संभाल कर चलो अब, क्योंकि ओले को एक चांस देने के लिए जो चांस दिया था वो दिख गया भाई। रोनाल्डो ने अटलांटा में बचाया, अटलांटा के खिलाफ बचाया, लेकिन Premier league में ऐसी बड़ी टीम्स के खिलाफ आप ऐसा नहीं कर सकते। पिछले साल ओले बहुत जबरदस्त किया था यार, मतलब मैनचेस्टर सिटी टाइटल जीती थी, लेकिन ओले की जो टीम थी वो मैनचेस्टर सिटी को भी हराई थी, अनबीटन थी कितने सारे गेम्स। तो क्या हो रहा है कुछ समझ नहीं आ रहा है। Liverpool को तो मैं कहूंगा भाई Jurgen क्लोप बहुत हाई, मतलब ये साल Jurgen क्लोप ने सोच लिया है कि मैं थॉमस टुचेल को टक्कर दूंगा भाई Premier league के उसमें, कुछ भी हो जाए। Liverpool दूसरे नंबर पे आ गई है। Liverpool के फैंस खुशियां मनाओ, और <laughs> क्रिस्टियानो रोनाल्डो के फैंस, मुझे बहुत बुरा लगा यार, क्योंकि मैं रोनाल्डो का फैन हूं बेसिकली, तो इससे तो मुझे बहुत बुरा लगा। इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। मेरा तो यही वो है कि भाई अब Manchester United को सुधरने की और ज्यादा जरूरत है, वरना जो पहले नंबर पे थे पहले गेम से वो भाई नीचे जाते जा रहे हैं, अब 9वें नंबर पे आ गए, 9वें या 7वें नंबर पे। इस वीडियो के लिए <laughs> इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए thanks for watching. और मेरे Instagram और Facebook की लिंक डिस्क्रिप्शन में जाओ, मुझे फॉलो कर दो। Thanks for watching.